मित्रो, कविता मंजरी कारेक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है कारेक्रम की इस श्रिंखला में हम आपके लिलाए हैं हिंदी के प्रमुख चायाबादी कवियों की कुछ महत्वपूर्ण रचनाए इस क्रम में आईए सुनते हैं सुमित्रा नंदन पंत जी की ग्राम्या से संकलित कविता संध्या के बाद सिम्टा पंख साज की लाली जा बैठी अब तरुशिखरों पर ताम्र पर्ण पीपल से शत्मुख जरते चंचल स्वर्णिम निर्जर जोती स्तंभ सा धस सरिता में सूर्य खुतिज पर होता ओजहल ब्रिहद जिहम विश्लत के चुल सा लगता चितकबरा गंगा जल धूप छाह के रंग की रेती अनिल उर्मियों से सरपांकित नील लहरियों में लोडित पीला जल रजत जलद से बिम्बित सिकता सलिल समीर सदा से सनेह पाश में बंधे समुझ्ज्वल अनिल पिघल कर सलिल सलिल जूँ गती द्रवखो बन गया लवोपल शंक घंट बजते मंदिर में लहरों में होता लय कंपन दीप शिखासा ज्वलित कलश नभ में उठकर करता नीराजन तट पर बगुनों सी व्रिद्धाएं विध्वाएं जब ध्यान में मगन मंथर धारा में बहता जिनका अद्रिश गती अंतर रोदन दूर तमस रेखाओं सी उडती पंखों की गती सी चित्रित सोन खगों की पाती आरद्र ध्वनी से नीरव नभ करती मुखरित स्वर्ण चूल सी उडती गोरज किरणों की बादल सी जलकर सनन तीर सा जाता नभ में जोतित पंखों कंठों का स्वर लोटे खग गाये घर लोटीं लोटे क्रिशक श्रान तुशलत डगधर छिपे ग्रिहों में म्लान चराचर छाया भी हो गई अगोचर लोट पैट से व्यापारी भी जाते घर उस पार नाओ पर उंटों घोणों के संग बैठे खाली बोरों पर हुक्का भर जानू की सूनी द्वाभा में जूल रही निशिचाया गहरी डूब रहे निश्प्रभ विशाद में खेत बाग ग्रिह तरुतट लहरी बिरहा गाते गाडी वाले भूँक भूँक कर लड़ते कूकर हुआ हुआ करते सियार देते विखर्ण निश्बेला कोसर माली की मणई से उठ नब के नीचे नबसी धूमाली मंद पवन में तिर्ती नीली रेशम की सी हलकी जाली बत्ती जला दुकानों में बैठे सब पस्बे के व्यापारी माउन मंद आभा में हिमकी उंग रही लंबी अंधियारी धुआ अधिक देती है टिन की धबरी कम करती उजियाला मन से कढ़ अवसाद श्रांती आँखों के आगे बुनती जाला छोटी सी बस्ती के भीतर लेन देन के थोथे सपने दीपक के मंडल में मिलकर मंडराते घिर सुख दुख अपने कंप कंप उठते लौके संग कातर उरक्रंदन मूक निराशा ख्रीन जोतिने चुपके जूँ गोपन मन को देदी हो भाषा लीन हो गई खण में बस्ती मिट्टी खपरे के घर आंगन भूल गये लाला अपनी सुधी भूल गया सब ब्याज मूलधन सकुची सी परचून किराने की धेरी लग रही ही तुच्छितर इस नीरव प्रदोश में आकुल उमण रहा अंतर जग बाहर अनुभव करता लाला का मन छोटी हस्ती का सस्तापन जाग उठा उसमें मानव और अस्फल जीवन का उत्पीरन दैन्य दुख अपमान गलानी चिर खुधित पिपासा मृत अभिलाशा बिना आय की क्लांती बन रही उसके जीवन की परिभाशा जड अनाज के ढेर सद्रिश ही वह दिन भर बैठा गद्धी पर बात बात पर जूट बोलता कौडी की स्परधा में मर्मर फिर भी क्या कुटुम्ब पलता है रहते स्वच्छ सुघरसब परिजन बना पारह वह पक्का घर मन में सुख है जुटता है धन खिसक गई कंधों से कथडी ठिठुर रहा अब सर्दी सेतन सोच रहा बस्ती का बनिया घोर विवश्टा का निजकारण शहरी बनियों साव भी उठ क्यों बन जाता नहीं महाजन रोक दिये हैं किसने उसकी जीवन उन्नत के सबसाधन यह क्या संभव नहीं व्यवस्था में जग की कुछ हो परिवर्तन कर्म और गुण के समान ही सकल आयवय का हो वित्रण घुसे घराओंदों में मिट्टी के अपनी अपनी सोच रहे जन क्या ऐसा कुछ नहीं फूंक दे जो सब में सामुहिक जीवन मिलकर जन निर्मान करे जग मिलकर भोग करें जीवन का जन विमुक्त हो जनशोशन से हो समाज अधिकारी धन का दरिद्रता पापों की जननी मिटे जनों के पाप ताप भय सुन्दर हो अधिवास वसन तन पशुपर फिर मानव की हो जये व्यक्ति नहीं जग की परिपाटी दोशी जन के दुख क्लेश की जन का अश्रम जन में बट जाए प्रजास सुखी हो देश देश की तूट गया वह सपन वनिक का आई जब बुढिया बेचारी आध पाव आटा लेने लोग लाला ने फिर डंडी मारी चीख उठा घुगगु डालों में लोगों ने पट दिये द्वार पर निगल रहा बस्ती को धीरे गाण अलस निद्रा का अजगर ग्राम्या का मूलस्वर ग्रामीन जन जीवन के विभिन सामाजिक पहलूं से जुड़ता है इस कविता में ढलती हुई साज के समय गाण के वातावरण, जन जीवन और प्रकृतिका सुंदर चित्रन हुआ है संध्या का समय जब सूर्य पश्चिम में छिपता है और चारों और अंधियारा फैलने लगता है ये एक ऐसा समय है जब संसार के लगभग सभी प्राणी अपने अपने घर लौटना चाहते है ऐसे दृष्च खास तौर पर ग्रामीन अंचल में अवश्य दिखाई देते हैं जिसमें किसान, मजदूर, पशुपक्षी, आदी, अंधेरा होने पर अपने घरों की ओर जाने लगते हैं सुभह होती है, शाम होती है, यूँ ही हर दिन की एक नई शुरुवात होती है शाम या संध्या के बाद का कोई एक ऐसा दिन जो आपको सबसे अच्छा लगा हो, उसको नई कविता का रूप दीजिए शाम होती है